नमस्ते आद में साउजे स्टैल में फिश करे दिखाने जा रहे हूं चलिए देखते हैं मैंने देखे हैं यहाँ पर फिश को अच्छी तरह शे वाश करके लिया है एक पतीले में चार चमद तेल डालकर इसको मिडियम आज पे रखना है और पांस से छे चमज लाल मिर्च पाउडर डालकर इसे अच्छी तरह से लो आज में पकाना है थोड़ी देर में आदा चमज हल्दी पाउडर डाल देना है इसमें अभी मैं तेन टमाटर का पेस्ट डाल रही हूं इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है देखिए अब वाव कितना सुन्दर टेश्टी लग रहा है देखो अब इसमें गरम पानी डाल कर मिक्स कर लेना है बाद में स्वाद अनुसार नमग, आदा चमज, दनिया पौडर डाल करके अच्छी तरह से मिक्स करके अभी मुझे ठीका बहुत पसंद है इसलिए मैं ब्लैक पौडर डाल रही हूँ आप नहीं तो स्किप कर सकते हो अब धनिया को मैंने बारी कट करके डाल दिया है देखिए इस तरह से अब यह और थोड़ा पानी डाल कर इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है तोड़ी देर बाद इसको डख देना है दीमी आज पर दस मिनिट के बाद देखिए अभी यह कितना अच्छा कलर आ गया है अभी इसमें फिश डाल कर इस तरह से फिश डाल कर आपने और एक फाइब मिनिट तक पका लेना है देखिए अब हमारा साओजी श्टायल फिश करी बनकर रेडी हो चुका है फिर से हम नए रेसिपी के साथ मिलेंगे बाई